नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने YouTube चैनल पे। आज है तेरह फरवरी 2023। आज की पहली पाली का पेपर SSC GD का सफलतापूर्वक संपन्न हो चुका है। सभी जीके, जीएस, करंट अफेयर के सटीक क्वेश्चन आज के इस वीडियो में कराए जाएंगे। अगर आपका पेपर भी आगे की शिफ्टों में लगा हुआ है तो ये सभी प्रश्न आप सभी के लिए आने वाली शिफ्टों के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। अंत तक जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो जितने भी क्वेश्चनों के आंसर आप सभी को आते हो, आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने इस प्रकार से, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? सही उत्तर था दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी ने भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किया था। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, सुनामी का मुख्य कारण क्या है? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर था समुद्री सतह पर भूकंप जो है सुनामी लाती हैं और सुनामी का मुख्य कारण समुद्री सतह पर भूकंप ही है। तो सही उत्तर हो जाएगा समुद्री सतह पर भूकंप, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था? तो आपको बता दें सही उत्तर था एफ बैंटिंग। एफ बैंटिंग के द्वारा इंसुलिन का जो है आविष्कार किया गया था। और इंसुलिन का जो यूज़ होता है आपको बता दें मधुमेह के लिए किया जाता है। मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ के रोगी जो है इनको इंसुलिन दिया जाता है ताकि उनका जो डायबिटीज़ है उसमें सुधार हो पाए। अगला क्वेश्चन है, नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर है गोदावरी नदी। नासिक जो है ये आपका गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। सही उत्तर हो जाएगा नासिक गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? भारत सेवक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपको बता दें इसका सही उत्तर है गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत सेवक समाज की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा हुई थी। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो आपको बता दें सही उत्तर हो जाएगा जोग प्रपात। जोग प्रपात इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात जो है जोग प्रपात है। जोग प्रपात इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कान्हा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो आपको बता दें कान्हा नेशनल पार्क जो है ये आपका मध्य प्रदेश में स्थित है। सही उत्तर हो जाएगा मध्य प्रदेश। कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ कहाँ पर स्थित है? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर हो जाएगा मणिपुर। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान जिसका नाम है केबुल लामजाओ, यह आप सभी का मणिपुर में स्थित है। मणिपुर यहाँ पे सही उत्तर था, राइट आंसर था मणिपुर। अगले क्वेश्चन अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भारत में प्रथम जैवमंडल रिसर्च की स्थापना कहाँ पर हुई है? तो इसका सही उत्तर था नीलगिरी। भारत में प्रथम जैवमंडल रिसर्च की स्थापना नीलगिरी में हुई है। नीलगिरी इसका राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन है, कुटगी कुगटी वन्य पशु विहार किस राज्य में स्थित है? तो आपको बता दें कुगटी वन्य पशु विहार जो है ये आपका हिमाचल प्रदेश में स्थित है। हिमाचल प्रदेश इसका सही उत्तर था, राइट आंसर था हिमाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन था चिपको आंदोलन कहाँ से संबंधित है, किससे संबंधित है? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर था वन संरक्षण से संबंधित है। वहीं आप लोगों को बताना है चंपारण आंदोलन जो है ये कहाँ पर हुआ था, ठीक है, किसके द्वारा किया गया था और ये किससे संबंधित है। इसका आंसर, तीनों का आंसर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में करना है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है, तो आप लोगों को आंसर जरूर करना है। अगला क्वेश्चन है किस वेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सबसे पुराना वेदों में से एक है आपका अर्थवेद, और अर्थवेद इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सरदार पटेल। सरदार पटेल को जो है लौह पुरुष कहा जाता है। सरदार पटेल इसका राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? तो आपको बता दें नेताजी जो है सुभाष चंद्र बोस को कहा जाता है। नेताजी जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस को कहा जाता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री जी की समाधि स्थल का नाम क्या है? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर हो जाएगा विजय घाट। विजय घाट इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री जी की समाधि स्थल का नाम विजय घाट है। अगला क्वेश्चन है महाभारत के रचयिता कौन थे? तो इसका सही उत्तर था महर्षि वेदव्यास। महर्षि वेदव्यास इसका राइट आंसर है। महर्षि वेदव्यास जो है महाभारत के रचयिता का नाम है महर्षि वेदव्यास। अगला क्वेश्चन है अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो आपको बता दें अर्थशास्त्र नामक पुस्तक जो है ये चाणक्य के द्वारा लिखी गई है, जिनको हम लोग कौटिल्य के नाम से भी जानते हैं। अगला क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर है 8 मार्च। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है आप लोगों को 8 मार्च को मनाया जाता है। 8 मार्च इसका राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर हो जाएगा गोवा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य जो है ये गोवा है। गोवा इसका राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो राजस्थान इसका सही उत्तर था, राजस्थान इसका राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। ओणम किस राज्य का, किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो बता दें केरल इसका राइट आंसर है। ओणम जो है केरला का काफ़ी प्रसिद्ध एक त्यौहार है। अगला क्वेश्चन है दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी थी? तो आपको बता दें 1911 में। 1911 में दिल्ली जो थी ये भारत की राजधानी बनी थी। 1911 इसका राइट आंसर था। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो आपको बता दें शुक्र ग्रह।
शुक्र ग्रह सबसे चमकीला ग्रह है। शुक्र ग्रह यहाँ पे राइट आंसर था, सही उत्तर था। शुक्र ग्रह जो है सबसे चमकीला ग्रह है। और पहले से सूर्य से पहले से तीसरे नंबर पर कौन सा ग्रह आता है? ठीक है, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में करना है। और सूर्य से बढ़ते, सूर्य से जो है ग्रहों के बढ़ता हुआ क्रम जो है आप लोग जरूर, सूर्य से दूरी के हिसाब से ग्रहों का बढ़ता हुआ क्रम आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ये कौन से नंबर का है, ये कौन से नंबर का है। और सभी पांचों, पांच शुरुआत के पांच ग्रहों के जो उपग्रह हैं इनको आप लोग जरूर याद करके जाएं, जैसे कि चंद्रमा जो है पृथ्वी का उपग्रह है। अगला क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्य को किस संविधान संशोधन द्वारा जो है जोड़ा गया था? तो आपको बता दें बयालीसवां संविधान संशोधन, जिसको हम लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जानते हैं, जो आपका 1976 ईस्वी में हुआ था। इस, इसको, इसका सही उत्तर था इसी संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। अगला क्वेश्चन है, बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो इसका सही उत्तर हमने बता दिया 1976 ईस्वी इसका राइट आंसर था, सही उत्तर था। बयालीसवां संविधान संशोधन जो है ये आपका 1976 ईस्वी में हुआ था। भारत के केंद्रीय बजट को अधिकतम बार किसने प्रस्तुत किया था? तो मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई इसका राइट आंसर था, सही उत्तर था। मोरारजी देसाई के द्वारा भारत के केंद्रीय बजट को सबसे ज़्यादा बार प्रस्तुत किया गया था। सही उत्तर।